हेला रिवन, वेलकम तो जी सेंट्रेक और ट्रांजियन्ट का ये पार्ट थर्ड है जो कोशन डिसकेशन का होने वाला है और इसमें भी हम लोग इंट्रेस्टिंग कोशन करेंगे पिछले दो लेक्चर में हम लोगों ने प्राब्लम बहुत अच्छे अच्छे डिसकस करी है इसमें भी प्राब्लम का लेवल थोड़ा बढ़ाएंगे कुछ स्पेशल केसेश को भी यहाँ पर इन्वाल करेंगे ठीक है तो कोशन नंबर 109 है इन दे फिगर शोन ओल दी ऐलिम है वो ओपन है एक टीकवल टू जीरो एसवन इस ओपन एंड एसटु इस च्लोज मतलब टीक वोल टू जीरो माइनस पर आपका जो स1 है वो क्या है क्लोज है और एसटु क्या है ओपन ओपन इसका मतलब हम यह बोल सकते हैं अगर मैं स्टेप नंबर वन लिखू है ने चलो पर एक कोशन पढ़ लेते हैं, उसके बाद लिखते हैं, 8 T equal to 0, S1 is open and S2 is close, T equal to 0 पे क्या हो रहा है आपका, मतलब T equal to 0 plus पे T equal to 0 plus पे आपका उल्टा हो रहा है, कि S1 जो है, वो आपका क्या हो जा रहा है, और S2 जो है, वो आपका close हो जा रहा है, अभी मैं सिर्फ और सिर्फ अभी solution नहीं कर रहा हूं, कोशन को decode कर रहा हूं, if the voltage VC2 across the capacitor C2, मतलब C2 के across जो capacitor है, that is VC2, VC2 across the capacitor C2 at T equal to 0 is 0, है ना, पहले से 0 है, T equal to 0 is 0, the voltage across the capacitor combination, capacitor, दोनो capacitor combination at T equal to 0 plus will be, देखो, इनको भी पता था, कि जब ये switch close होगा, तो दोनों capacitor क्या हूंगे, दोनों एक ही charge store करेंगे, मतलब दोनों capacitor के across एक ही charge रहेगा, ठीक है, एक ही मतलब कि same amount का charge रहेगा, ठीक है, तो ये इसलिए उन्होंने क्या हो लिखा, यहाँ पर voltage across the combinations at T equal to 0 plus, number 1 पे, जो कि हमारे T equal to 0 minus पे है, तो हम ये बोल सकते हैं, यहाँ पर हम ये बोल सकते हैं, कि VC1, VC1 0 minus, VC1 0 minus कितना है, VC1 0 minus मतलब switch close होगा, तो ये क्या हो जाएगा, ये capacitor जो है, C1 capacitor, जो आपका C1 capacitor है, वो हो जाएगा, with source, with source, with source, और source हो जाएगा, with source हो जाएगा, इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर, not short circuit, ये हो जाएगा, आपका open circuit, और open circuit हो जाएगा, तो इसके across जो voltage है, आपका वो क्या कहलाएगा, यही 3 volt यहाँ पर अपियर हो जाएगा, तो 3 volt हो जाएगा, VC1 0 minus, आइबा समाज में, और जो C2 है आपका, वो है आपका without source, without source, without source, without source, तो इसका मतलब है, कि VC2 0 minus पे कितना है, 0 है, अब दिखी क्या होगा, जब step number 2 होगा, जब step number 2 perform होगा, step number 2, तो T equal to, T equal to 0 plus पे, T equal to 0 plus पे, ठीक है, T equal to 0 plus पे, अब आप गो देंगे, सर, आपने step number 2 क्यों लिया, आपको T equal to 0 plus पे, directly VC0 minus, तो equal to VC1, 0 plus लिख देते, similarly VC2 0 minus, equal to VC2 0 plus लिख देते, directly, बट ऐसा नहीं है, क्यों नहीं है, क्योंकि T equal to 0 plus पे, जैसे ये आपका open हो जा रहा है, और ये close हो जा रहा है, इसका मतलब है, कि एक capacitor जो कि पहले से, आपका क्या है, charge है, वो आपका T equal to 0 plus पे, एक uncharged capacitor पे, मतलब की, ये बोल सकते हैं, कि पहले से, पहले से VC0 minus 3 volt है, और ये है आपका, VC1 लेलो, इसको, VC2 0 minus, ये कितना है, 0 है, इसका मतलब है, कि different initial charge, different initial voltage वाले capacitor, अगर आपस में connect होंगे, तो ये आपका case कुन सा कहलाया, ये कहलाया आपका special case, क्योंकि यहाँ पे, कुन सा signal drive करेगा, impulse signal drive करेगा, so do not connect, to different initial voltage, या फिर बोल सकते हैं, to different initial charge capacitor, do not connect, different initial charge capacitor together, ठीक है, आपको कभी भी connect नहीं करना है, जब भी ऐसे connect होते हैं, करना नहीं, मतलब ऐसा होता नहीं है, जब भी आप connect करेंगे, तो याद है आपको, जो मैंने full course में कैसे बताया था, एक टंकी वाले example बताया था, नल खुल जाता, दोनों टंकी में क्या होगा, बराबर, पानी हो जाएगा, थोड़ी देर बाद, जैसे टीक, क्योंकि यहाँ पर कोई रजिस्टर नहीं है, तो instantaneously, यह जो charge capacitor है, और यह uncharge capacitor है, तो हम बोल सकते हैं, ideally zero time में, zero time में इन दोनों के उपर क्या होगा, बराबर है, तो हम यह बोल सकते हैं, कि यहाँ पर आपका charge बराबर है, तो initial जो voltage जैसे, वो भी आपके क्या होंगे, बराबर रहेंगे, तो उसका जो constant charge theorem का जो formula है, मैं directly करते हैं, पुरा derivation नहीं कर रहा हूँ, otherwise इसको charge के थूँ, आप पुरा-पुरा derivation करते हैं, मैं वो derivation नहीं कर रहा हूँ, डारेक्टली formula लिख रहा हूँ, तो VC1, VC1 आपको क्या पूछा है, combination पूछा है न, तो VC1, दोनों का दोनों combination बराबर ही रहेगा, तो VC1 0-C1, प्लस VC2 0-C2, divided by C1 प्लस C2, ठीक है, तो यहाँ पर हम यह बोल सकते हैं, कि यह आपका 3V into C1 कितना है, C1 है 1 फैराड प्लस, यहाँ पर VC2 यह कितना है आपका, 0 into C2 कितना है 2, divided by 1 प्लस 2, तो यह कितना हो जाएगा, 3 divided by 3, that is 1V is the answer, तो यह हो जाएगा, आपका A is the correct answer for this question, मज़ा आया इसमें, क्योंकि दीखिए, आपका यहाँ पर constant charge theorem था, क्योंकि यहाँ पर, आपके 2 different, different initial charge वाले, या different initial voltage वाले भी बोल सकते हैं, capacitor साथ में collect हो रहे था, तो यह था हमारा एक special category वाला, similarly मैंने आपको जब theory class पढ़ाई थी, मैंने एक inductor वाले example भी बताया था, तो वहाँ पर हम लोग constant flux theorem भी लगाते हैं, यह हमारा constant charge theorem था, वो flux theorem था, है ना, यह जो formula derived होता है, यह हमारा q सही होता है, q 0 minus equal to q 0 plus, तो उस पूरे derivation की need नहीं है, ठीके, चलिए, next question की तरब बढ़ते हैं, question number 110, thus in the circuit shown, Vs is the 10 volt square wave period, T equal to 4 millisecond, मतलब आपको एक supply voltage ही किसका है, Vs का voltage है, Vs voltage है ना, और यह plus 10 to minus 10, एक square wave waveform है, जो यहाँ पर T by 2 और यह time period कितना है, T है, जिसकी value आपको दरखी 4 millisecond, 4 millisecond दरखी इसका मतलब T by 2 कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा आपका 2 millisecond, यह 2 millisecond का time है, ठीक है, और यह time आपका क्या है, 4 millisecond का, यह time 4 millisecond का है, क्या बोला है, with R and C, कहां पर यह किसको दे रहे, R and C, R C circuit पर दे रहे रहे एक diode लगा हुआ है, ठीक है, इसको analog का problem नहीं समझना, the capacitor is initially uncharged as t equal to 0, t equal to 0 पे यह क्या है, आपका uncharged है, and the diode is assumed to be ideal, the voltage across the capacitor we see at t equal to 3 millisecond is equal to, आपको बोला है कि इस capacitor के across आपको voltage बताना है, कब, और यह जब time कितना हो, 3 millisecond, 3 millisecond, अब 3 millisecond waveform में कहा नजर आ रहा है, मुझे 2 और ये 4 है, तो यहाँ पर कहीं आएगा, यहाँ पर आपको आएगा 3 millisecond, अब दीखें, पहले तो मैं आपको एक स्को लोजिकल तरीके से बताता हूँ, यहाँ पर जब हम लोग square wave देंगे, यह square wave दिया, हम लोगों ने positive दिया, शुरुआत में plus voltage, प्लस 10 voltage, तो यह प्लस 10 volt होगा, प्लस 10 volt, प्लस 10 volt होगा, और यह initially कोई भी इस पर voltage नहीं है, तो जैसे T equal to 0 पर हम लोग जब इसका चालू करेंगे, waveform जैसे T equal to 0, यहाँ से just हम लोगों ने इसके पहले से, पहले से इस capacitor पर कोई voltage था क्या, नहीं था, तो हम लोगों क्या करेंगे, जैसे T equal to 0 पर यह waveform देना start करें, square waveform, square wave हम लोगों ने input में देनी, और जैसे ही देना start करा, उस time पर आप देखे, diode का जो anode और cathode है, diode का जो anode है, वो आपका क्या है, 10 volt और cathode आपका क्या है, lower potential पर, अनोड हैर potential पर, cathode lower potential पर, तो diode क्या रहेगा, on रहेगा, कब तक on रहेगा, 0 से लगाकर, T by 2 तक क्या रहेगा, on रहेगा, on रहेगा, तो यह capacitor कुछ न कुछ voltage करेगा, कुछ न कुछ voltage करेगा, उसके बाद देखिए, T by 2 से लगाकर, T मतलब 2 millisecond से 4 millisecond तक, voltage हायर हो जाएगा, तो उस case में हम यह बूल सकते हैं, कि T by 2 से लगाकर, अभी हम calculate करेंगे, अभी नहीं पता, suppose करो इधर का voltage है न, हो सकता है, यह minus 10 इधर है, तो यह और भी कम हो जाए, ऐसा voltage भी हो सकता है, तो वो अभी हमें नहीं पता, तो अगर अगर ऐसा condition, assume कर लेते हैं थोड़ी दर के लिए, कि ऐसा condition रहता है, कि minus 10 इधर है, और यह voltage यहाँ पे ज़्यादा रहा, ठीक है, मतलब इस वाले voltage से minus 10 से, अगर यह voltage ज़्यादा रहा है, तो diode क्या रहेगा, off रहेगा, और diode off रहा, तो यही voltage आपका 3 millisecond पे भी वही रहेगा, जो 2 millisecond पे था, ठीक है, क्योंकि capacitor आपका क्या हुआ, charge हुआ, 0 से लगा कर, 0 से लगा कर 2 millisecond तक जो charge हुआ, charge हो कि जो voltage इसने store किया, वो वापस discharge नहीं हुआ, क्योंकि discharge होते टाइम पे, आपका डायोड ने अलाव नहीं करा, है ना, तो यह एक summary बता दी मैंने, जो कि इस question की है, अब उम लोग इसको solve करते, तो वापस हमारा step number 1, step number 1 लेते हैं, step number 1, it t equal to 0 minus, t equal to 0 minus, तो t equal to 0 minus पे हमारा, पहले से कुछ था क्या voltage, capacitor VC 0 minus, equal to VC 0 plus, यह कितना हो जाएगा 0, क्योंकि uncharged था, uncharged, पहले से uncharged था, ठीक है, तो step number 2 की हमें, जरूत नहीं पड़ी, step number 3 की अगर बात करें, step number 3 की, तो t equal to infinite, अब t equal to infinite पे, अगर हम लोग थोड़ी दिर के लिए, यहाँ पर, एक generalize बहुत करें, क्योंकि t equal to infinite, यह तो बदलते हैं जा रहा है, plus 10, minus 10, plus 10, minus 10, तो कहिना कहें, आगे चलके, आगे चलके, तो हम लोगों ने क्या किया, कि infinite की जगे, कोई बड़ा time ले लिया, नहीं नहीं, infinite तो कुछ वैसे भी नहीं होता है, long time, तो long time पे, यह थोड़ी दिर के लिए, plus 10, एजियूम कर लिया, थोड़ी दिर के लिए, कि अगे एजियूम कर लिया, कि इदर का, voltage, higher voltage, क्योंकि, infinite time पर भी, यह time axis से पूरी, infinite time पर भी, voltage का, जो source voltage का, variation हो, plus 10, minus 10 के बीच में है, ठीक है, ठीक है, तो यह हो गया, आपका VC infinite 10 volt, क्यों हम लोगों ने positive लिया, क्योंकि अभी negative voltage पर, यह इसका voltage क्या रहेगा, उसके basis पर अभी डिपेंड करेगा, कि यह diode on है या off है, हमें नहीं परता, ठीक है, चलिए, तो अभी हम लोगों ने, प्लस 10 के हिसाब से 10 volt ले लिया है, अब धम लोग जनरलाइज एक्सप्रेशन लिखते हैं, जनरलाइज एक्सप्रेशन VC of T कितना जाएगा, यह हो जाएगा, 10 प्लस 0 माइनस 10, e to the power माइनस T by tau, tau कितना है, आरसी 500 इंटू, यह तो हो जाएगा 5000, तो 5 इंटू 10 to the power माइनस 3 कर देता हूँ है न, तो यहाँ पर मैंने यह जनरलाइज एक्सप्रेशन इसको और सिंप्लिफाई कर देता हूँ, यह कितना हो जाएगा, 10 1 माइनस e to the power माइनस T by 5 इंटू 10 to the power माइनस 3, ठेके, यह हो गए हमारी जनरलाइज एक्सप्रेशन, अब दिखे, हम लोग एक एक करके, अब यह मैंने जनरलाइज एक्सप्रेशन कर ले तो, अब हम लोग किसी भी टाइम के लिए voltage find out कर सकते हैं, suppose करिए, मैंने अभी प्लस 10 ही assume किया था न, इतना आएगा, तो 10, 1 minus e to the power minus 2 upon minus 2 by 5, क्यों कर दिए, मैंने minus 2 by 5, क्योंकि मिली था, तो मिल 10 to the power minus 3, तो minus 3 minus 3 cancel out, तो direct e to the power minus 2 by 5, तो यह हो जाएगा 3.3 volt, यह कितना हो जाएगा 3.3 volt, ठीक है, अब देखे, यहाँ पर VC 2, VC 2 millisecond पर आपका आगया 3.3 volt, अब हम लोग यहाँ पर चेक करते, T by 2 से लगाकर 2 तक, अब यहाँ पर situation देखिए, यहाँ पर situation आपको कुछ इस तरीके से रजिस्टर है, और यह diode है न, जिसका हमें नहीं पता क्या हाल होगा, और 2 millisecond, just 2 millisecond, क्योंकि 2 millisecond के just बाद आपका क्या हो गया है, minus voltage हो चुका है, है न, यह capacitor, इस capacitor ने कितना voltage स्टोर कर लिया है अभी तक, वो अभी हम लोग लिख देते हैं यहाँ पर, यह हो गया आपका 3.3 volt, प्लस 3.3 volt, अब देखिए, अब क्या हुआ, प्लस 10 से माइनस 10 हो गया, यह जैसे माइनस 10 हुआ, और यह, तो अब डायोट क्या रहेगा, आपका off रहेगा, कब तक off रहेगा, जब तक यह माइनस 10 इधर का, जो आपका anode voltage है, वह आपका क्या रहेगा, माइनस में रहेगा, और cathode voltage बढ़ा है, तो इसका मनलब T by 2 से T तक, आपका diode क्या है, off है, और diode off है, इसका मतलब है, कब तक off है diode, यह T by 2 से लगा कर T तक, आपका क्या है, off है, और off है, उस case में आपका capacitor का voltage वही बना हुआ है, क्योंकि जब तक ही capacitor किसी register से connect नहीं हो जाता, तब तक ही discharge नहीं हो सकता, तो इस बीच में भी यही voltage यहां पर बना हुआ रहेगा, और हमें पूछा कहां पे, 3 मिली सेकेंड, और 3 मिली सेकेंड भी क्या है, इसी बीच में आ रहा है, इसका मतलब है, कि यहां पर वी सी 3 मिली सेकेंड पर भी कितना voltage रहेगा, 3.3 volt ही रहेगा, आया समझ में, तो इस तरह के problem को आप इस तरीके से handle कर सकते हैं, जैसा मैंने यहां पर बताया है, मज़ा आया, तो diode on-off का simple तरीका है, अब नेक्स कोशन की तरब बढ़ते हैं, तो यह थोड़े से problem से जहां पर student को थोड़ा सा करने में डर लगता है, जब signal दे देते हैं, step या impulse, कुछ भी ऐसे signal दे दिए, तब वहां पर diode भी involved हो जाता है, तो देख के student को लगता है, यार कहां करेंगे, start ही नहीं करते हैं, आपको simple साब आपको दिमाग लगाना है, थोड़ा छोटा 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 हां मानता हो को हो सकता है, उस time पर आपको click नहीं करें बहुत सारी चीजे, पर आपको कहीं ने कहीं इस पे थोड़ा भुद भी अगर दिमाग लगा लिया, तो question आसान बनता है, एक trick होता है, एक clue रहता है, उस clue को पकड़ना रहता है, वो clue अगर आपने पकड़ लिया, तो question बहुत ही easy हो जाता है, ठीक है, तो डरने का नहीं है, 65 में से 45-50 question हमें करना है, अगर कुछ question नहीं भी होते हैं, तो कोई tension वाली बात नहीं है, पेपर में 100% number नहीं लाना है, आपको कम से कम 100 number का अगर पेपर है, तो आपको 75-85 भी लेके आगे, तो topper की number होते हैं, आप 65 से लगा कर 80 की range में भी number लेके आ जाते हैं, तो बहुत अच्छा रिंखा जाएगा आपका, ठीक है, चलिए, next question, question number 111, the voltage V of T shown below is applied to the given circuit, V of T equal to 3 volt for T less than 0, and V of T equal to 6 volt for T greater than 0, the value of current I of T at T equal to 1 second in ampere is, इतनी देर सम कैपसिटर कैपसिटर के पीछे पढ़ते हैं, अब आया है इंडक्टर, है ना, अब आया है इंडक्टर, अब देखें, यहाँ पर क्या हुआ है, कि आपको यह I of T पुछा है ना, यह पुछा I of T, जो की करेंट आपका इंडक्टर के एक्रोस ही है, इंडक्टर की थुरू आपका करेंट जाड़ा I of T, तो इसका मतलब है step 1, step 2, step 3, follow करना पड़ेगा, आमें, बिल्कुल कर लीजी, तो step number 1 क्या ह 3V है, यह कितना आपका 3V, 3V है, उस टाइम पर आपका जो यह जो voltage है, यह जो source है, इस inductor पर impact आ रहा है क्या, बिल्कुल आ रहा है था, हमीं बोल सकते हैं, जो inductor है, वो आपका क्या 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 लाएगा, width source क्या लाएगा, inductor क्या है, width source, और width source है, इसका मतलब है, आपका य और यह है आपका inductor जो होगा, वो short circuit हो जाएगा, ठीक है, और यह है आपका one oh, one oh और one oh, और यहाँ पर हम यह बोल सकते हैं, कि यह हो जाएगा आपका il zero minus, il zero minus current flow हो रहा है, तो अब यह current flow हो रहा था, आप देखे, simple सा circuit, आप transient बोल जाएए, अब आपको simply, एक simple circuit है, आपका एक बेचारा सा 3V voltage लगा हुआ है, रजिस्टर है, दो parallel में register है, और यह current निकालना है, इस तरह का problem तो आपने कही बार किया है, कैसे करते हैं हम लोग, total current निकाल ले, total current निकाल लेते हैं, अगर यहाँ पर total current और यह total current पता चले जाए, तो उसको current division रूल लगा परलल में, पहले total निकाल लेते हैं, equivalent कितना हो जाएगा, दोनो दोनो, 1 और 1, parallel 1 by 2, 1 by 2 और 1, फिर क्या हो जाएगा, series में हो जाएगा, तो आर equivalent जो हो जाएगा, आर total जो हो जाएगा, 1 by 2, प्लस 1, मतलब की 1.5 मतलब 3 by 2, और current अगर मैं total की बात करो, तो voltage 3V divided by 3 by 2, तो यह कितना हो गया, 2 ampere हो गया, 3 से 3 cancel हो गया, 2 ampere, अब 2 ampere current total है, और यह दोनों में divide हो रहा है, इसका मतलब resistance सेम है, इसका मतलब आदा-दा हो जाएगा, तो 1 ampere तो I L, I L 0 minus, equal to I L 0 plus, दोनों के दोनों क्योंकि प्लस भी क्या रहेगा, बराबर, वो कितना हो जाएगा, 1 ampere हो ज अब I L 0 plus पे भी 1 ampere flow हो रहा है, अब क्या हमें step number 2 की 0 थे, नहीं, क्योंकि हमें सिर्फ और सिर्फ इंडक्टर की through current पूछा है, और उसमें हमें 0 plus मिल चुका है, बाकि अगर कोई पूछा जाता हम करते, अब directly हम लोग step number 3 लेख देते, क्योंकि step number 3 infinite वाला चाहिएगा हमें तो step number 3, T equal to infinite, T equal to infinite का मतलब है, देखिएगा, infinite का मतलब है, 6 volt, infinite T equal to infinite जाएगा, तो 6 volt आ रहा है, तो voltage है आपका 6 volt, 6 volt यहां लगा, तो inductor कैसा फिल कर रहा, with source without source, with source, तो हमें बोल सकते हैं, inductor यहां पे क्या है, with source है, और with source होगा, तो इसका मतलब है, inductor क्या होगा, आपक तो सिर्फ और सिर्फ है ना, वापस circuit बना देते हैं, बस voltage चेंज होगा, voltage इस बार क्या रहेगा, 6, ठीके, और यह हमारा पूरा as it is रहेगा, बस यहां पर, यह हो गया हमारा, il of infinite, है ना, कुछ भी चेंज नहीं होगा, बस voltage की जाएगे, 6 लग जाएगा, तो I total, current कितना आ जाएगा, 6 divided by 3 by 2, तो यह हो जाएगा, आपका 3, 3, 2, 6, 4, 4 है ना, 4 हो जाएगा, 6, 12, 3, 12, ठीके, और यह 2, 4 amp, current दोनों में divide हो जाएगा, तो I L of infinite कितना हो जाएगा, 2 amp, ठीके, तो यह हो गया हमारा, 0 प्लस पे, infinite पे, simply, अब हमें क्या करना है, generalized expression लिखना है, generalized expression हमारी, I L of T, equal to, infinite कितना है, 2 plus, 1 minus 2, into the power minus T by tau, हैना, अब निकालना है, tau, the value of current, at 1 second, पूछा है, तो पहले, generalized लिख देते, तो tau कितना हो जाएगा, देखे, इसको हटा दिये, हम लोगों ने, यहां से, हैना, यहां से हम लोग हटा दिये, inductor को हटा दो, inductor को हटाने के बाद, यहां short हो जाएगा, short हो जाएगा, तो यह बन जाएगा, आपका one ohm, यह one ohm, और यहां से हम लोग देख रहे है, equivalent, one ohm, ठीके, यहां से देख रहे है, our equivalent, तो यह क्या बन जाएगा, दोनों parallel में, then इसके series में, हैना, then क्या हो जाएगा, series में, क्योंकि यहां पर यह दोनों parallel में, तेन इदर से आपका सीरीस में तो 1 और 1 परल्ल कितना हो गया यह हो जायेगा 1 by 2, 1 by 2, 1 3 by 2, 3 by 2 इसका मतलब 1.5 1.5 ठीकłe, और यह हो गया r equivalent और time constant कितना हो जाएगा time constant हो जाएगा l by r equivalent l कितना है, 1.5 r 1.5, तो हो गया 1 time constant कितना हो गया, 1 अब आपसे simply पूछा है कि current 1 second पे कितना होगा तो 2 plus minus 1 e to the power minus 1 ठीके इसको solve कर लेंगे तो 2 minus e to the power minus 1 तो यह आ जाएगा 1.632 ampere is the answer current at 1 second मज़ा आया तो यहां पर दो different different voltage sources लगे थे आपको signal के through एक battery का symbol देके दो अलग-अलग voltage लगवा दिये अलग-अलग situation पर और आपसे current पूछा है तो इस तरह के questions भी हम लोग को बहुत ही simple तरह की step number 1, 2, 3 को follow करो और answer लेके आजा चलिए next question के तरफ बढ़ते हैं, question number 112, बहुत interesting question है, in this circuit shown the voltage Vn of T है न, Vn of T is described by, आपको इस जो source voltage Vn of T, V input voltage भी बोल सकते हैं आप, उसका description दे रखा है, क्या दे रखा है कि T less than 0 होगा तो यह क्या हो जाएगा, 0, और T greater than or equal to 0 रहेगा, तो कितना हो गया, 15 volt, मतलब कुछ इस तरीके से signal है, हम यह बोल सकते हैं, यहाँ पर Vn of T, आपका कुछ इस तरीके से 15 volt given है, ठीक है, 15 volt given है, T equal to, यह time T equal to क्या आपका 0 है, यह time axis है, यह कुछ इस तरीके से given है, where T is in second, यह ध्यान रखना, क्यों कई बार millisecond में भी होता है, यह आपका काय में है, time second में है, the time in seconds, at which the current I, current I है, capital I, in this circuit, reach, in this circuit, will raise the value 2 ampere is, आप से बोला है, कि जो I current है, कहां दे रखा I current, यह दे रखा I current, यह I current की value 2 ampere, पहुचने में कितना time लगेगा, और काय में, seconds में पूछा है, question को समझना सबसे जरूरी है, पहले question को समझिए, फिर solution स्टार्ट करिए, पता चले, आज है solution तक पहुचर फिर देखे, और यह question में तो कुछ और दे रखा था, तो गड़बड हो सकती है, ठीक है, चले, तब question को solve करते है, इसका मतलब है, कि हमें कुछ नहीं करना है, इसका यह find out कर लिया, उसके बाद क्या करेंगे, इसकी value 2A लिखेंगे, 2A लिखने के बाद, बचेगा क्या unknown time, I of T 2A लिख के time रहेगा, उसकी value निकाल लेगे, इतना आसान है, ठीक है, चले, आप कर लेते हैं, चले, तो step number 1, step number 1, पहले लिखे, step number 1, T equal to 0 minus, T equal to 0 minus पे, क्या source available है, नहीं, 0 है, इसका मतलब जो inductor है, यह जो 200 inductor, क्योंकि इसकी बात क्यों कर रहा हूं है, इसकी बात इसलिए कर रहा हूं, क्योंकि इसके cross ही हमें निकालना है, और दूसरा inductor है, उसका भी nature देखना पड़ेगा, क्योंकि वो भी कहीं है, क्योंक इसको देखना है, जितने भी circuit में energy storing element चाहे, वो inductor हो चाहे, capacitor हो, सबको T equal to 0 minus पे देखना है, तो यहाँ पर जब source ही नहीं है, तो दोनों inductor क्या है, inductor कोई से भी 1 हेंडरी हो, चाहे 2 हेंडरी, दोनों के दोनों क्या है, आपके, without source है, without source का मतलब है, initially relaxed, without source, initially relaxed, इसका है, कि I, I, L, मतलब यह बोल सकते हैं, हम लोग 1 हेंडरी और दोनों है, उसमें, दोनों के cross जो current है, हमारा, I, L, 1 कर देते हैं, इसको, I, L, 1 कर देते हैं, है ना, 1 हेंडरी का, I, L, 1 कर दिया है, मैंने current, 0 minus equal to 0, और यही current हमारा, I, L, 1, 0+, पे भी रहेगा, 0, एम पर, और इसको capital I से show किया है, तो capital I, 0 minus equal to 0, तो यही हमारा I, 0+, पे भी वही रहेगा, ठीक है, क्योंकि यह symbol पहले से given था, तो हमने यही वाला symbol यूज़ कर लिया, तो दोनों के दोनों current हमारे 0 है, अब हमें देखिया, I of T, find out करना है, हमें कोई मतलब नहीं, इसमें कोई current कितना जा value पहले से पता है, अब हमें T equal to infinite, क्योंकि second step तो already निकल के आ चुकी है, तो हम यहाँ directly क्या करेंगे, step number 3 पे जाएंगे, step number 3, T equal to infinite पे आप देखिये, T equal to infinite पे आपका source है, with source है, without source है, तो यहाँ पर T equal to infinite पे 15 volt है, इसका मतलब यह क्या है, आपका width source है, इसका मतलब दोनों inductor क्या हो जाएंगे, आपके, short हो जाएंगे, short हो जाएंगे, और short होने के बाद यह कुछ इस तरीके से दिखेंगे, कि यह 15 volt battery, और यहाँ पर यह one ohm register, यह हमारे क्या हो गए, short हो गए, यह हमारे short हो गए, दोनों inductor क्या हो गए, short हो गए, और यहाँ पर जो current है आपका, यह वन हेंट्री और यह कितना आपका 200 और यहां पर जो करेंट है आई ओफ इनफाइने ठीक है और यह आपका वनों दे रखाए अब सेम आपका सर्क्यूट आपने कहां पर करेंट डिविजन रूल में दो इंडक्टर ऐसे पैरलल में लगए होते करा था के नहीं और मैंने व आपको बता चुका हूँ तो यहां पर सिंपली आपको क्या लगाना है करेंट डिविजन तो टोटल करेंट कितना निकलाएगा अगर यह टोटल करेंट आपको पता चल जाए तो यह करेंट आपको यहां पर करेंट डिविजन रूल लगा दोगे तो आपका यह आई ओफ इ इंफाइनाइट अगर हमें देखना है तो यह हो जाएगा current division rule, inductor में current division rule कैसा चलता है? जैसा register में चलता है, जिसमें नहीं निकालना वो उपर, और दोनों का addition into total, तो तीन और तीने पंजे 15, 5 M पर आगया आपका infinite, इसका मतलब I of total अब हमें निकालना है, तो I of total कितना हो जा अब τाउ निकालना है, तो यहाँ पर देखें infinite पर आपको ताउ निकालना है तो यह हो जाएगा आपका r equivalent कितना हो जाएगा यह short circuit तो यह वनो और L equivalent कितना हो जाएगा? L equivalent यहाँ पर T by tau तो tau ay equivalent divided by r और L equivalent हो जाएगा आपका दुनों parallel, दुनों parallel 2 into 1, 2 divided by 3 मतलब 0.666 ठीक है और यह हो जाएगा 1 तो यहाँ पर 0.6666 ठीक है चलिए अब हमें क्या करना है हमें करना है यह current अगर आपका 2A हो जाए तो कुतने time पर हो रहा है तो वो निकालना 1-a to the power minus t by 0.666 ठीक है अब 2 by 5 जाएगा 2 by 5 कितना हो जाएगा 0.4 2 by 5 कितना हो जाएगा 0.4 1-a to the power minus t by 0.6666 ठीक है पर इसको solve करना है आपको इधर लेकर आजाना प्लस में यह उदर चलिएगा तो 1 upon और फिर ln में चलिएगा और पूरा सिप solve करोगे तो t equal to आ जाएगा 0.340 second ठीक है तो यह हो जाएगा आपका answer मजा इस question में बहुत ही better question था क्योंकि आपको इस तरह के दिखें जब भी इस तरह के से bifurcation देते हैं न input voltage के तो बहुत सारे students सुचते कहां दिमाग लाएं क्योंकि question देखने में tough लगता है पहली measure में question देखो आ रहे यार पता नहीं क्या पूछ लिया क्योंकि signal and system को लेके एक ह procedure लगाना है आपको step number one step number two कितने ही question अभी तक हम लोगोंने करे उन्हीं तीन steps आपके answers आ रहे हैं आपके generalized expression पूछ रहे हैं बार-बार generalized expression को भी वो क्योंकि देखिए अब numerical data ही पे तो question कैसे form करें अगर objective होता तो directly ये expression आपको objective में given हो जाती है ना चार option में but आपको क्या numerical data तब numerical data में same question कैसे बनाना है तो उन्होंने क्या करा time पूछ लिया कभी voltage पूछ लिया कभी charge पूछ लिया इस time पे कितना होगा इस time पे कितना होगा तो generalized expression निकालो time अगरा की value put करो और ये आपकी जो calculation बहुत ही easy calculation कोई बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं कि आपको बहुत virtual calculator चला करांगा मैं next lecture में जो की complete transient हो जाएगा हाँ लेपलास के नहीं करांगा कि लेपलास के लिए मैंने बोला है कि lecture no.75 देख लीजिए उसमें सब कुछ available है क्योंकि आपके 99% जो questions होते time domain based होते हैं इस वाज़े से मेरा पूरा focus time domain पे लेपलास का एक lecture बहुत ही अच्छा of cost वो जाके आप देख सकते हैं सारे रूल बताएं उसमें भी step no.1 as it is रहती है step no.2 में बस लेपलास का एक circuit बनता है और solve हो जाता है तो next lecture में तीन question और है और बहुत ही बहतरिन question है तीनों की तीनों next lecture में हम लोग discuss करेंगा और इसी के साथ में फिर हम लोग next lecture में transient complete कर दे ठीक है तो मिलेगे next lecture में remaining three questions के साथ